हेलो दोस्तों, SRISHTI EDUCATION HOUSE में मैं विवेक कुमार आप लोगों का स्वागत करता हूं। आज के इस video mein 67वीं BPSC से related हम लोग बातें करने वाले हैं। तो आइए बिना समय का विलंब किए हुए सीधे टॉपिक पर चलते हैं। तो दोस्तों, जिस टॉपिक पर आज हम लोग बात करने वाले हैं उसको मैंने दो भागों में डिवाइड किया है। देखिए दोस्तों, पहला है 67वीं BPSC में इतना हाई कटअप जाने का कारण क्या है, और दूसरा है हाई कटअप का समाधान कैसे किया जा सकता है। तो दोस्तों, इसे जानने से पहले एक नज़र हम लोग 67वीं BPSC का जो पीटी का जो कटअप है उस पर डालते हैं। दोस्तों, सबसे पहले देखिए, यूआर का कटअप 113 गया है, यूआर फीमेल का 109 गया है। उसी तरह देखिए ईडब्ल्यूएस का 109, बीसी का 109, ईबीसी का 109, एससी का 104 और एसटी का 100 गया है। दोस्तों दोस्तों अभी तक जो BPSC के द्वारा जो पीटी का एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया गया है उसमें ये सबसे हाई कटअप है 67वीं BPSC का पीटी का। और दोस्तों ये शायद 68वीं में और भी बढ़ने वाला है, तो इस पर अगर हम लोग ध्यान नहीं देंगे तो शायद अगली 68वीं में 123 चला जाए। तो इस पर सभी स्टूडेंट को ध्यान देने की ज़रूरत है, नहीं तो फिर आने वाले एग्ज़ाम में बहुत दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है सभी स्टूडेंट के लिए। तो आइए दोस्तों, सबसे पहला नंबर पर हम लोग चलते हैं। 67वीं BPSC में इतना हाई कटअप क्या कारण है कि जा रहा है, तो इसके बारे में हम लोग अभी चर्चा करते हैं। तो दोस्तों आइए सबसे पहले हम लोग पहला नंबर पर चलते हैं। 67वीं BPSC में इतना हाई कटअप का कारण क्या है, इसके बारे में हम लोग जानते हैं। 67वीं BPSC में दोस्तों हाई कटअप जाने का पहला और सबसे प्रमुख कारण है आयोग की लापरवाही। दोस्तों आप लोगों ने देखा था 67वीं BPSC में जो पीटी का पहले का जो एग्ज़ाम लिया गया था उसमें पेपर लीक का मामला सामने आया था, जिसके कारण आयोग को एग्ज़ाम कैंसिल करना पड़ा और फिर से री एग्ज़ाम लेना पड़ा। अब दोस्तों स्टूडेंट के द्वारा ये री एग्ज़ाम में ये आरोप लगाया जा रहा है कि इसमें अंदर से सेटिंग करवाया गया है। अब अंदर से सेटिंग कैसे किया है दोस्तों, उन लोगों को आरोप ये था कि अंदर से जो ओ एम आर सीट होता है, ओ एम आर सीट, उसको रंगवाया गया है। अब दोस्तों इसमें क्या सच्चाई है वो मुझे पता नहीं है, लेकिन ये छात्रों के द्वारा आरोप लगाया जा रहा था। तो अगर दोस्तों अगर अंदर से सेटिंग का मामला सामने आएगा तो कटअप तो हाई जाएगा ही, ये ऑब्वियसली बात है, ये सबसे प्रमुख कारण है। और दूसरा प्रमुख कारण ये है कि आयोग के द्वारा स्तरहीन प्रश्न को सेट करना। दोस्तों, ये BPSC का एग्ज़ाम जो लेता है बिल्कुल ही अपना क्वेश्चन का लेवल एकदम गिरा देता है। ऐसा तो आजकल के ग्रुप डी के एग्ज़ाम में भी नहीं लिया जाता। इतना इजी टाइप प्रश्न अगर BPSC के द्वारा पूछा जाएगा तो ऑब्वियसली कट ऑफ हाई जाएगा ही। दोस्तों, एकदम बिल्कुल वन लाइनर क्वेश्चन पूछा जाता है BPSC के द्वारा। अब दोस्तों होता ये है कि अगर आप वन लाइनर प्रश्न पूछिएगा तो पहले ही से BPSC के द्वारा जो भी ईबीसी या उससे नीचे की कैटेगरी के जितने भी स्टूडेंट आते हैं उन सब लोगों को पचास हज़ार की प्रोत्साहन की राशि दिया जाता है अगर वो पीटी एग्ज़ाम क्वालिफाई कर पाते हैं तो। तो उस कंडीशन में बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं जो रेलवे की तैयारी कर रहे हैं या अदर किसी डिफेंस लाइन की तैयारी कर रहे हैं, उसका स्टूडेंट भी अनुदान की राशि लेने के लिए उसमें फार्म अप्लाई कर देते हैं। तो आयोग की ये जो स्तरहीन प्रश्न जो डाला जाता है वो उन्हें नहीं डालना चाहिए। एक BPSC लेवल का प्रश्न होना चाहिए जो पीसीएस लेवल कहा जाता है। पीसीएस लेवल का प्रश्न इसमें होता ही नहीं है, एकदम बिल्कुल ही ऐसा तो अब किसी भी एग्ज़ाम में प्रश्न नहीं पूछा जाता है जैसा जैसा प्रश्न पूछा जाता है इसमें। मुझे लगता है दोस्तों अगर इन दो टॉपिक पर अगर आयोग सोचे तो फिर शायद BPSC की स्थिति में सुधार किया जा सकता है। क्योंकि अभी देखिए इस बार आप लोग कटअप देखिए जनरल का 113 गया है, अगली बार कहीं ऐसा ना हो जाए 113 से 117 पहुंच जाए या 123 पहुंच जाए, तो फिर ये बहुत बड़ी समस्या आने वाला है। तो स्टूडेंट को अभी से ही एक आ, काम करना पड़ेगा, क्योंकि अब अधिकार जो है वो मांगने से नहीं मिलता है, उसे छीनना पड़ता है। अब दोस्तों हम लोग देखते हैं दूसरा नंबर, हाई कटअप का समाधान कैसे किया जा सकता है। तो दोस्तों पहला नंबर में मैंने इसे बांटा है कि हाई कटअप का समाधान करने के लिए सबसे पहले तो जितने भी पुराने अधिकारी और कर्मचारी हैं उन सभी लोग को तबादला करके एक नए सिरे का जो भी नया अधिकारी और कर्मचारी आएंगे तो वो काम करें। क्योंकि अगर वो काम करेंगे तो उनका जो पुराने वाले जो थे बहुत सारे पेपर माफिया से लिंक किए हुए थे, उन लोगों का लिंक टूट जाएगा, तो पेपर लीक का मामला सामने नहीं आएगा और अंदर से जो सेटिंग का मामला है वो सब सामने नहीं आएगा। तब दोस्तों जब अंदर वाला काम अगर कहानी अगर ख़त्म हो जाएगा तो भी समझिए आधा प्रॉब्लम सोल्व हो गया। अब ये आधा प्रॉब्लम सोल्व हो गया तो फिर आधा प्रॉब्लम बचा। अब देखते हैं आधा प्रॉब्लम क्या है।
दूसरा दोस्तों है, पेपर का जो लेवल है वो पीसीएस पीसीएस लेवल का किया जाना चाहिए। अब दोस्तों पीसीएस लेवल का अगर किया जाएगा तो इससे ये बेनिफिट होगा कि जो भी स्टूडेंट ग्रुप डी का या किसी अन्य छोटे एग्ज़ाम का जो तैयारी कर रहे थे वो इसमें नहीं भरेंगे, क्योंकि वो लोग तो डिटेल से काफ़ी पढ़े नहीं हैं, तो उन लोगों का पेपर समझ में नहीं आएगा, तो वो लोग पेपर भरेंगे नहीं, जिससे इसमें वही कैंडिडेट शामिल हो पाएंगे जो एक्चुअल में BPSC की तैयारी कर रहे हैं या यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं। क्योंकि अगर ग्रुप डी का या किसी भी डिफेंस लेवल के या छोटे मोटे क्लर्क कर्मचारी की तैयारी कर रहे होंगे, वो इस एग्ज़ाम को नहीं दे पाएंगे, वो सब इसमें एग्ज़ाम नहीं दे पाएंगे, क्योंकि देख लेंगे कि मेरे लेवल का पेपर नहीं है। तो दूसरा प्रॉब्लम तो यहीं से सोल्व हो गया। तो यही दो प्रॉब्लम अगर BPSC आयोग के द्वारा इस पर ध्यान दिया जाए तो शायद कटअप को एक नीचे लाया जा सकता है दोस्तों। वो 113 है, उसको 100 से नीचे लाया जा सकता है। तो ये आयोग के द्वारा ही किया जा सकता है, हम लोग तो कुछ नहीं कर सकते दोस्तों। तो दोस्तों आ, मैंने तो जो भी मेरा अनुभव था मैंने आप लोगों को बता दिया। अब अब दोस्तों अंत में एक लास्ट प्रश्न यह भी है कि क्या पीटी का जो रिजल्ट है उसको 20 गुना किया जा सकता है या नहीं। तो दोस्तों मुझे तो नहीं लग रहा है कि 20 गुना रिजल्ट किया जा सकता है, क्योंकि आयोग के जो अध्यक्ष हैं, जो जो भी इंटरव्यू उनसे लिया जा रहा है उसमें वो स्पष्ट बोल रहे हैं कि खेल के बीच में नियम को चेंज नहीं किया जा सकता। तो इसलिए हमें नहीं लगता है कि वो बीच में नियम का चेंज कर सकते हैं, लेकिन फिर भी ये हंड्रेड परसेंट नहीं कहा जा सकता है, क्योंकि शायद छात्रों के दबाव में आकर उनको नियम को चेंज भी करना पड़े। तो ये अभी तक तो स्पष्ट नहीं हुआ है कि रिजल्ट बीस गुना करेगा या नहीं, शायद कर भी सकता है या नहीं भी कर सकता है। वो मैं अपना आप लोगों को राय बताया हूँ। आप लोग अपना राय कमेंट बॉक्स में लिख कर बताइएगा कि और आखिर क्या सड़सठवीं BPSC में या आने वाले अड़सठवीं BPSC में सुधार किया जाए ताकि कटअप को कटअप का लेवल इतना हाई ना जाए। तो दोस्तों मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट video में, तब तक के लिए धन्यवाद।